स्वागत है आप सभी का हमारी खास पेशकश में। नमस्कार, आपके साथ मैं हूँ अंकुश वाजपेयी। आप देख रहे हैं चुनाव चक्र। कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी के करीबी माने जाने वाले मध्य प्रदेश कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष जीतू पटवारी का सोशल मीडिया पर वायरल हुआ एक वीडियो पार्टी के लिए मुसीबत बन गया है, जिसमें वो अपने क्षेत्र में जनसंपर्क करते हुए वोटरों से कह रहे हैं, वो उनका ध्यान रखें, पार्टी जाए तेल लेने। इससे पहले कांग्रेस से पूर्व विधायक रही कल्पना परुलेकर दिग्विजय सिंह को मिस्टर बंटाधार बता चुकी हैं। इतने नहीं, दस वर्षों तक सूबे के मुख्यमंत्री रहे वरिष्ठ कांग्रेस नेता दिग्विजय सिंह भी पार्टी को कटघरे में ये कहते हुए खड़ा कर चुके हैं कि उनके वोट मांगने से कांग्रेस के वोट कटते हैं। एक रिपोर्ट देखिए। बयान और सोशल मीडिया पर वायरल होते कांग्रेस नेताओं के बयानों से कांग्रेस में हड़कंप मचा हुआ है। दरअसल कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष जीतू पटवारी का सोशल मीडिया पर एक वीडियो मंगलवार को वायरल हुआ, जिसमें वो अपने क्षेत्र में संपर्क करते हुए वोटरों से कह रहे हैं, वो उनका ध्यान रखें, पार्टी जाए तेल लेने। इसी तरह बीते दिनों दिग्विजय सिंह का भी एक वीडियो वायरल हुआ था, जिसमें वो कार्यकर्ताओं से कहते नजर आ रहे हैं, उनके भाषण और प्रचार करने से कांग्रेस के वोट कट जाते हैं, इसलिए मैं कहीं नहीं जाता। दिग्विजय के इस बयान के बाद पूर्व विधायक परुलेकर का भी बयान सामने आया, जिसने आग में घी का काम किया। परुलेकर ने दिग्विजय सिंह को मिस्टर बंटाधार बताते हुए कहा, उन्होंने प्रदेश में कांग्रेस का बंटाधार किया है और दिग्विजय ने सही कहा है, उनके भाषण और प्रचार से कांग्रेस के वोट कटेंगे। इस बार अगर कांग्रेस हारी तो समझना ये रायता दिग्विजय सिंह ने ही फैलाया है। अब पार्टी इन तीनों के बयानों से किनारा करती नजर आ रही है।
देखिए, वो वीडियो को गलत प्रसारित कर रही है बीजेपी। वो वीडियो में जीतू पटवारी जी एक बीजेपी की विचारधारा वाले परिवार से मिल रहे हैं और वो उनसे कह रहे हैं कि एक विधायक के रूप में मैंने बहुत अच्छे से काम किया, इसलिए एक विधायक के रूप में आप मुझे चुनिए, आपकी पार्टी की चिंता ना करें, आपका बीजेपी पार्टी गई तेल लेने, ये वो कहते नजर आ रहे हैं। तो ये एक बीजेपी विचारधारा के परिवार से वो चर्चा कर रहे हैं और उनसे कह रहे हैं कि विधायक के रूप में अच्छा काम किया है, इसलिए उन्हें विधायक के रूप में चुने, वो पार्टी बीजेपी गई तेल लेने, ये उनका साफ कहना है।
कांग्रेस में मची इस घमासान पर बीजेपी चुटकी लेने का कोई मौका नहीं छोड़ रही है।
जब जहाज डूबता है तो सैन्य विज्ञान में ये कहा गया है कि देखो चूहे भाग रहे हैं कि नहीं भाग रहे हैं। अगर चूहे भागते दिखें, समझ लेना चाहिए कि जहाज़ डूब रहा है। ये चूहे हैं, दो तीन चार, कोई बड़ा चूहा, कोई छोटा चूहा, ये के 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 अपने आप की बचाव कर रहे हैं। जीतू कह रहा है मेरी कोई दोष नहीं है, सिर्फ मेरी चिंता करो, बाकी को तेल लगान दो। कल्पना जी और कुछ कह रही हैं, दिग्विजय सिंह जी साफ कह रहे हैं कि मैं तो भाषण नहीं दूंगा, अपने आप को कार्यक्रम से दूर कर रहे हैं, मेरे बोलने से कांग्रेस के वोट करते हैं। ये भाग रहे हैं सिर्फ इसलिए कि इनको जब कांग्रेस डूबे तो ये पल्ला झाड़ के खड़े हो जाएं कि यार हमने तो पहले ही दूर हो गए थे, हमें कोई मतलब नहीं था।
प्रदेश कांग्रेस में मचे इस घमासान से कांग्रेस हाईकमान भी वाकिफ है, इसलिए जहां दिग्विजय को समन्वय समिति का अध्यक्ष बनाकर रूठे हुए कांग्रेस नेताओं को मनाने और संगठन को सक्रिय करने की जिम्मेदारी दी गई थी, वहीं प्रदेश कांग्रेस की कमान कमलनाथ के हाथों देकर रणनीति के तहत चार कार्यकारी अध्यक्ष भी बनाए गए, जिसमें जीतू पटवारी का भी नाम शामिल था। लेकिन उनके इस बयान के बाद अब नया बखेड़ा खड़ा हो गया है और बीजेपी को फिर कांग्रेस पर हमला करने का मौका मिल गया है। भोपाल से डीएनएन के लिए संदीप सेन की रिपोर्ट। सवाल यह भी उठ रहा है कि 15 सालों से सत्ता से दूर है कांग्रेस और इस बार बीजेपी ने जो नारा दिया है अबकी बार 200 पार का, उसे रोकना पहली प्राथमिकता है। लेकिन इस तरह के बयान अगर कांग्रेस के जो नेता हैं, जो वर्तमान में विधायक भी हैं, वो देंगे कि पार्टी तेल लेने जाए, आप तो सिर्फ मेरा ख्याल रखिए, तो इसे क्या समझा जाए? चूँकि ऐसा नहीं है कि जीतू पटवारी पहली बार इस तरह का बयान दे रहे हों। पिछले दिनों भी उन्होंने एक बीजेपी के पक्ष में ही बयान दिया था कि उन्होंने यहाँ पर काम करके दिखाया है और उसका भी वीडियो वायरल हुआ था, उस पर भी घमासान मचा था। लेकिन फिलहाल जो बयान जीतू पटवारी ने दिया है, वीडियो जो वायरल हुआ है, उससे कांग्रेस तो किनारा कर ही रही है। और इसके अलावा दिग्विजय सिंह ने पिछले दिनों कहा था कि मेरे वोट मांगने से वोट कटते हैं, उसको लेकर भी पूर्व विधायक ने दिग्विजय सिंह को ही कह दिया है कि वो मध्य प्रदेश का बंटाधार कर रहे हैं और अगर वोट कटेंगे तो उसके जिम्मेदार भी वो ही होंगे। बहरहाल चर्चा करेंगे, तीन मेहमान स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं। विकास बोंद्रिया जी हमारे साथ जुड़े हैं, संयोजक हैं बीजेपी प्रोफेशनल सेल के। पवन दिवालिया जी वरिष्ठ पत्रकार हमारे साथ जुड़े हैं और अजीत भदौरिया जी जुड़े हैं, प्रदेश प्रवक्ता हैं कांग्रेस से। तीनों का बहुत बहुत स्वागत है डीएनएन पर। अजीत जी, आखिर कांग्रेस में चल क्या रहा है? जीतू पटवारी जी का बयान, पार्टी तो उनके इस बयान से किनारा कर रही है, लेकिन जाहिर सी बात है कि वो जनसंपर्क के लिए जो निकले हैं, मतदाताओं से वोट मांग रहे हैं, वो अपने लिए वोट मांग रहे हैं, पार्टी के लिए नहीं, पार्टी को तेल लेने भेज रहे हैं।
देखिए, मैं आपको बताऊँ कि जीतू पटवारी जी प्योर कांग्रेस संगठन से निकले हुए एक व्यक्ति हैं। एनएसयूआई से उनका कार्य चालू हुआ, कार्यकाल उन्होंने अपना चालू किया, यूथ कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष रहे और वर्तमान में मध्य प्रदेश कांग्रेस कमेटी के कार्यवाहक अध्यक्ष हैं। तो वो संगठन के प्रति पूर्ण निष्ठावान कार्यकर्ता हैं, नेता हैं। और जहाँ तक ये वक्तव्य की बात है तो वो एक जनसंपर्क के दौरान एक भाजपा समर्थित परिवार के बीच में गए, उस परिवार के लोगों ने बात की।
जी।
उन्होंने कहा आप तो मुझे आशीर्वाद दीजिए, पैर छुए उनके, पैर छुए कि आप तो मेरे सर पे हाथ रखिए, आप पार्टी छोड़िए, मतलब भाजपा पार्टी छोड़िए, भाजपा जाए तेल लेने, आप तो मुझे आशीर्वाद प्रदान करिए।
तो बीजेपी का नाम लेने में क्या हर्ष था फिर?
जी
बीजेपी का नाम लेने में हर्ष ही क्या था?
नहीं, वो सामने वाले ने पार्टी की बात की होगी, वो पार्टी सम, भाजपा समर्थित व्यक्ति परिवार था। उन्होंने कहा आप तो पार्टी जब नहीं, उन्होंने कहा पार्टी जाए तेल लेने, मतलब भाजपा जाए तेल लेने, आप तो मेरे कार्यकाल को देखिए, मैंने अगर आपके काम किया हो एक जनसेवक के रूप में तो आप मुझे दीजिए, भाजपा को छोड़िए, ये उन्होंने कहा।
तो सीधे सीधे बीजेपी का ही नाम ले लेते ना फिर। और दिग्गी जी ने जो पिछले दिनों कहा था मेरे वोट मांगने से वोट कटते हैं, तो क्या वो भी बीजेपी के लिए बोल रहे थे?
हाँ, ये आरएसएस, सुनिए, आरएसएस और बीजेपी के लोग जिस तरीके से ये जो कांग्रेस संगठन वर्तमान में मध्य प्रदेश में यूनाइटेड होकर काम कर रहा है, उसमें इनको बड़ी एक आशा की केवल एकमात्र किरण दिख रही थी, या जिसको आसान्वित थे कि मध्य प्रदेश कांग्रेस में कहीं से सिर्फ उठा हुआ लोगी, जो कि ना हुई।
वो भी बीजेपी के लिए बोल रहे थे।
कमलनाथ जी, आदरणीय कमलनाथ जी के नेतृत्व में पूरी मध्य प्रदेश कांग्रेस एक छत्र के नीचे कार्य कर रही है। तो उस तारतम्य में दिग्विजय सिंह जी का कहना था कि भाजपा आरएसएस के लोग इस तरीके से प्रचारित कर रहे हैं कि दिग्विजय सिंह जी जहां भाषण देते हैं वहां वो उनका पूरा आप वीडियो सुनिए, वो पूरे वीडियो में ये चीजें आएंगी निकल के।
और फिर कल्पना जी जो विरोध कर रही हैं दिग्विजय जी का।
देखिए, कल्पना, कल्पना जी के तो ये नेचर में है।
हम्म
कल्पना जी कांग्रेस पार्टी को पाँच छः बार छोड़ चुकी हैं।
हम्म
अभी हाल ही में उन्होंने जब बहुत गुहार की तब कांग्रेस पार्टी में वापस आई हैं। अभी सदस्य हैं कि नहीं है ये मेरी जानकारी में नहीं है, परंतु जहाँ तक मैं मानता हूँ कि कांग्रेस पार्टी में एक उस कार्यकर्ता की कल्पना जी से ज़्यादा अहमियत है जो कार्यकर्ता लगातार पंद्रह सालों से कांग्रेस पार्टी के झंडे के तले भाजपा के कुशासन की के प्रति संघर्ष करता चला आया, उस कार्यकर्ता की कल्पना जी से कांग्रेस पार्टी में ज़्यादा अहमियत
हम्म जब अहमियत ही नहीं है पार्टी में तो फिर पार्टी में रखने का मतलब ही क्या है फिर उन्हें, और फिर इस तरह की बयानबाजियां कर रही हो।
है। देखिए, एक बात बताऊं, कोई आना चाहे आपको स्वागत है, परंतु अगर इस तरीके से उन्होंने पहले भी बयान दिए, अगर इस तरीके से लगातार वो अपने बदबयानी के कारण जैसे जानी जाती हैं, अगर वो देती रहेंगी तो निश्चित रूप से पार्टी को उनके खिलाफ एक्शन लेना पड़ेगा।
हम्म हम्म चलिए ठीक है विकास जी, आपने सुना अजीत जी कह रहे हैं कि जीतू पटवारी का जो बयान आया है वो बीजेपी के लिए है कि पार्टी जाए तेल लेने। मेरा प्रश्न तो यही था कि अगर बीजेपी के लिए था तो फिर बीजेपी का नाम क्यों नहीं लिया उस वीडियो में जो हम देख रहे हैं?
देखिए, जो जीतू जी बोल रहे थे वो आपने भी वही परसीव किया जो मैंने किया है।
हम्म
अब ठीक है कि परिवार का एक लड़का उद्दंडता करता है, अगर सड़क पे वो आंखें झपकाता रहता है तो परिवार उसके ऊपर आंचल डालता है किसी ढंग से। अब वो तो राहुल जी ने जब आँख झपकाई तो पार्टी आंचल डाल रही थी, तो फिर जीतू जी पे डाल रही है तो कोई अचरज की बात नहीं है।
जी।
लेकिन देखिए, इस बात को केवल चुटकी या गॉसिप में नहीं लेना चाहिए।
हम्म।
इससे देखिए, हमारी जो लोकतांत्रिक व्यवस्था है वो राजनीतिक संगठन आधारित व्यवस्था बनाई गई है। एक राजनीतिक संगठन मजबूत होगा, उसका विजन बेहतर होगा, तब वो जनता के लिए एक अच्छा शासन, एक अच्छी सरकार, लोक कल्याणकारी सरकार दे सकता है। जब गंभीरता की बात मैं कर रहा हूं, जब जीतू जी इस बात को अपने पार्टी संगठन को तोहमत लगाते हैं, उसे कभी भी कहीं भी अपने निजी फायदे खुद विधायक बनने के लिए उसे छोड़ नहीं सकते हैं, तो आप इस संगठन में, इस संगठन के कार्यकर्ताओं की नीति और नियत तो देखिए। कांग्रेस आज इस स्थिति में है, ये कांग्रेस सन सैतालीस की कांग्रेस नहीं है साहब।
हम्म।
आज इस नीति नियति के कारण कांग्रेस में लगातार गिरावट आती रही और आज ये खुल के आ गया है कि व्यक्ति अपने आप को चुने जाने के लिए पार्टी को भी उस जनता के बीच में, मतदाता के बीच में नजरअंदाज करने का कह सकता है।
ये तो बीजेपी के लिए फायदे फायदे का सौदा हुआ ना फिर तो फ़ायदेमंद बीजेपी के लिए।
नहीं नहीं, बात देखिए, बात केवल बीजेपी के फायदे की नहीं है।
हम्म।
आज कांग्रेस कुछ भी कहें, आप एक विपक्षी दल है, भारतीय जनता पार्टी का प्रतिपक्ष है।
हम्म।
मैं ये समझाने का प्रयास कर रहा हूँ कि जब कांग्रेस के कार्यकर्ताओं की और विधायक, विधायकों की ये संगठनात्मक सोच है, तो क्या जनता को ऐसे संगठन के प्रति अपना वोट बेकार करना चाहिए?
हम्म।
अगर ये चुन के भी चले गए गलती से विधानसभा में, तो क्या ये लुस्त पुस्त संगठन, ये स्वार्थी कार्यकर्ता मध्य प्रदेश की जनता के लिए कुछ बेहतर कर सकेंगे?
वो हमने
मैं मतलब मैं थोड़ा सा हल्की चुटकी, केवल हल्की चुटकी के अंदाज में इस मसले को नहीं छोड़ना चाहता। एक गंभीर विषय है कि हमारा विधायक कैसा होना चाहिए, उसकी विचारधारा कैसी होनी चाहिए। अगर ये एक मिनट को यूँ कह लूँ मैं, भदौरिया जी और जैसा अभी इनकी प्रवक्ता महोदया भी बोल रही थी, मान लीजिए भारतीय जनता पार्टी के लिए भी कह रहे हैं एक मिनट को, पहली बात तो ये अपने आप के, अपने आप को ढक रहे हैं, वो प्रयास है। नंबर दूसरी बात, आप किसी को किसी विचारधारा, किसी वैचारिक आदमी को उसकी विचारधारा को तेल लेने भेजना चाहने की सोच रहे हैं।
हम्म। हम्म।
अरे आप बात करिए जन कल्याण की, कोई अपनी विचारधारा छोड़ दे, उसे तेल लेने डाल दे, ये आपका सोच है। ऐसा आप संगठन रखते हैं, ऐसे मतलब आपकी सोच ऐसी है, आप कैसी व्यवस्था देंगे? बड़ा प्रश्न चिन्ह है। जनता इसके बारे में सोचेगी, गंभीरता से सोचेगी।
हम्म। विवादों से चोली दामन का साथ रहा है पटवारी जी का। जिस समय किसान आंदोलन हुआ था और उसके बाद जो गोलीकांड हुआ था, तो एक वीडियो उस वक्त भी वायरल हुआ था जिसमें वो सबको इकट्ठा करते दिखाई दे रहे थे, बाद में उन्होंने सफाई भी दी थी। और उसके दो दिन पहले ही राऊ में ही एक जूस की शॉप पर, फ्रूट की शॉप पर तोड़फोड़ हुई थी और आरोप लगा था जीतू पटवारी के जो समर्थक हैं उन पर। तो विवादों से चोली दामन का साथ उनका रहा है, एक बड़ी जिम्मेदारी पार्टी के भीतर उन्हें दी गई है। लेकिन ये कहा जा सकता है पवन जी की कहीं ना कहीं दिग्विजय सिंह का तो नाम जुड़ा ही हुआ है, बंटाधार उन्हें कहते नजर आ रहे हैं, कल्पना जी ने कहा, तो कहीं ऐसा ना हो कि पटवारी जी भी कहीं ना कहीं इस तरह से बयानबाजियाँ जो कर रहे हैं पार्टी के लिए ये घातक साबित हो जाए।
देखिए, जीतू पटवारी जो है युवा नेता हैं और मुझे लगता है कि कांग्रेस पार्टी में उनके उनकी जो भूमिका है वो बड़ी गंभीर भूमिका है।
हम्म। हम्म।
मध्य प्रदेश में जो कार्यकारी अध्यक्ष बनाए गए हैं उसमें जीतू पटवारी भी एक हैं और मुझे लगता है कि सबसे युवा कार्यकारी अध्यक्ष हैं।
जी।
इसके पहले गुजरात चुनाव में वो सहप्रभारी थे, राहुल गांधी के साथ कदम ताल करते हुए चुनाव में देखे गए वो। मुझे लगता है कि राहुल गांधी की जो रणनीतिकार थे उनके जो वो अहम सदस्य हैं। और जीतू पटवारी का जो वीडियो सुबह देखा हमने और फिर उसके बाद उनसे बात भी की, और मुझे लगता है कि जिस तरह का जो माहौल आजकल जो सोशल मीडिया में अपने एंड्रॉयड के द्वारा जो वो वीडियो बन जाते हैं, या लगता है कि कोई ऐसा घटनाक्रम घट जाएगा आकस्मिक जो कैमरे में कैद हो जाए, तो ये घटनाक्रम घटा और वो मोबाइल में एंड्रॉयड में कैद हो गया।
जी।
इस पर जब चर्चा हुई तो उन्होंने कहा कि वो हम क्षेत्र में लोगों से ऐसे ही मिलते हैं, हम बताते नहीं हैं कि हम नेता हैं, हम सामान्य रूप से उस परिवार के सदस्य के जैसे घर में प्रवेश करते हैं, कोई औपचारिकता नहीं रहती। किसी माँ ने उनके ऊपर आशीर्वाद रखते हुए कहा कि बेटा हम जो है हम तुम्हारी पार्टी को या किसी भी पार्टी का भी नाम लिया हो ये नहीं पता, क्योंकि उन्होंने भी हमें नहीं बताया, ये स्पष्ट नहीं बताया।
ठीक।
तो उन्होंने कहा कि पार्टी को छोड़िए, और शुद्ध भाषा में कहें तो जो शब्दों का प्रयोग उन्होंने किया वो हमें लगता है कि एक पारिवारिक या निजी रिश्तों में उन शब्दों का प्रयोग होता है, और उसमें उन्होंने कहा कि पार्टी का ही तेल लेने।
ठीक। हम्म।
अब हम अगर देखें तो एक जिम्मेदार व्यक्ति को इस तरह की भाषा का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, ये हम स्वीकार करते हैं और ये उन्होंने भी स्वीकार किया ऑफ the record में, जो हम आपसे बता रहे हैं। लेकिन एक जनप्रतिनिधि जो है एक परिवार में किस तरह घुल मिल जाते हो, किस तरह की भाषा और आपस में जो है जब हमारी और आपके बीच अगर इस तरह की भाषा का प्रयोग नहीं होगा तो हम संभवतः नहीं कर पाएंगे।
जी।
मुझे लगता है कि उनके ऐसे संबंध हुए रहे होंगे परिवार में, उसमें जहां वो जनसंपर्क करने गए तो उन्होंने कह दिया कि पार्टी गई तेल लेने, आप तो केवल हमारा चेहरा देखें।
हम्म। ठीक। चलिए जी, उन्होंने जो कहा है उस पर उन्होंने सफाई भी दी है। हम अपने दर्शकों को सुनवाते हैं जीतू पटवारी ने सफाई में क्या कुछ कहा है, ताकि जो चर्चा हम इस पूरे मुद्दे को लेकर कर रहे हैं उसकी हकीकत भी सामने आए।
पार्टी के और कांग्रेस के कार्यकर्ता एक दूसरे से कभी न कभी किसी न किसी हिस्से में आपस में बात करते हैं। हम लोकतंत्र में जीते हैं, भारतीय जनता पार्टी के लोग हमारे दुश्मन नहीं है, हमारे विरोधी हो सकते हैं। जब मैं उनसे मिलूँगा, वोट की बात करूँगा, चुनाव जीतने की बात करूँगा, तो ये जरूर उनको कहूँगा कि आप पार्टी मत देखो, मुझे देखो। भारतीय जनता पार्टी के और कांग्रेस के कार्यकर्ता एक दूसरे से कभी न कभी किसी न किसी हिस्से में आपस में बात करते हैं। हम लोकतंत्र में जीते हैं, भारतीय जनता पार्टी के लोग हमारे दुश्मन नहीं है, हमारे विरोधी हो सकते हैं। जब मैं उनसे मिलूँगा, वोट की बात करूँगा, चुनाव जीतने की बात करूँगा, तो ये जरूर उनको कहूँगा कि आप पार्टी मत देखो, मुझे देखो।
तो साफ तौर पर जीतू पटवारी ने क्या कुछ कहा वो हमने आपको सुनवाया सफाई में, उस बयान के सफाई में जो बयान सोशल मीडिया पर वायरल हुआ और उस पर कहीं न कहीं प्रश्न चिन्ह उठाए गए। जीतू पटवारी ये कहते हुए नजर आए कि मैं जब जनसंपर्क करते वक्त मतदाताओं से वोट मांगने जाता हूं या मिलता हूं तो मैं ये कहता हूं कि पार्टी को ना देखें, मुझे देखें। अभी भी लेकिन सवाल वही है कि वो पार्टी कांग्रेस थी या फिर बीजेपी। बहरहाल चर्चा हमारी लगातार जारी है। एक छोटे से ब्रेक के लिए मैं यहाँ पर रुकेंगे, जल्द लौटेंगे।
ब्रो, कल पृथ्वी शॉ ने तो कमाल ही कर डाला। 18 साल की उम्र में पहले टेस्ट में शतक ठोक डाली।
यार कमाल तो तुम भी कर सकते हो।
वो कैसे?
भाई क्रिकेट मैच तो आए दिन होते रहते हैं, बल्लेबाजी का शतक मारने का मौका भी बार बार मिलता है, लेकिन मतदान करने का मौका पाँच साल में सिर्फ एक बार मिलता है। तो आने वाली 28 नवंबर को तुम भी बिना किसी भय और लालच के मतदान कर अपना मनपसंद प्रत्याशी चुन कमाल कर डालो।
जी हाँ, अब हम युवा वोटरों की बारी है अपने कीमती वोट का सदुपयोग करने की। चुनाव आयोग ने कोई मतदाता छूटे नहीं के अपने कर्तव्य का निर्वहन करते हुए 18 साल के प्रत्येक युवा का नाम वोटर लिस्ट में जोड़ दिया है। कर्तव्य परायणता की मिसाल ये सैनिक जब देश के लिए जान दे सकते हैं तो क्या हम एक वोट नहीं दे सकते? अपने मताधिकार का उपयोग कीजिए और लोकतंत्र को मजबूत बनाइए।
और ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। हमारी खास पेशकश लगातार जारी है, तमाम मेहमान हमारे साथ बने हुए हैं। अजीत जी, जिस तरह से गुजरात में चुनाव हुआ था और देखने को मिला था कि मणिशंकर का एक बयान निकलकर सामने आया था, माना यह भी जा रहा था कि अगर वो बयान ऐसा नहीं देते, आपको भी याद होगा बयान क्या था, तो कहीं ना कहीं कांग्रेस गुजरात में वापसी का जो सपना देख रही थी वो पूरा हो जाता। आपको नहीं लगता कि मध्य प्रदेश में पंद्रह सालों से सत्ता से दूर है पार्टी, तो ऐसे बयानों से तो फिलहाल बचना ही चाहिए, चाहे वो विधायक हो या कद्दावर नेता हो या युवा कार्यकर्ता हो।
अंकुश जी, मैं आपकी बात से पूर्णतः सहमत हूँ कि निश्चित रूप से हम जब एक बहुत संवेदनशील समय में चल रहे हैं, एक राजनीतिक दल से और समाज सेवा से जुड़े हुए व्यक्ति हैं, तो हमें अपना आचरण और अपने बोलचाल को निश्चित रूप से संयमित रखना चाहिए।
जी।
कब कहाँ किसका इफेक्ट हो, कब कहाँ किसका साइड इफेक्ट हो, ये तो ज़रूर निश्चित रूप से सोचना, सोच समझना चाहिए। परंतु जहाँ तक मैं कांग्रेस की बात बताऊँ, कांग्रेस में सारे सब लोग एक यूनाइटेड होकर काम कर रहे हैं। कांग्रेस में कोई विसंगति नहीं है। सब कांग्रेस पार्टी के झंडे के नीचे राहुल गांधी जी के नेतृत्व में निष्ठा के साथ काम कर रहे हैं। परंतु अगर आप कंट्रोवर्सी की बात करेंगे तो भाजपा के लोगों की कंट्रोवर्सी देखिए, जहाँ इंदौर में उषा ठाकुर और गोविंद मालू जी के लोगों के बीच में किस तरीके का झगड़ा हुआ जन आशीर्वाद यात्रा में, और अभी आज ही मैंने किसी समाचार पत्र में पढ़ा कि उषा ठाकुर जी ने सार्वजनिक रूप से ये बयान दिया है कि पार्टी के अंदर जो सट्टेबाज और चंदेबाज लोग हैं वो मेरा विरोध कर रहे हैं, मेरे टिकट का विरोध कर रहे हैं, और ऐसे सोलह लोगों की उन्होंने सूची भी दी है भाजपा के वरिष्ठ नेतृत्व को।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
और पार्टी के वरिष्ठ नेता विजेंद्र सिसोदिया जी अभी कल या परसों में पार्टी कार्यालय के बाहर अपने बेटे के साथ मिलकर टिकट के लिए प्रदर्शन कर रहे। तो ये सिर्फ फुटौल और इसकी स्थिति भाजपा के अंदर है। कांग्रेस में बड़ी शांति से और अनुशासन के अंदर रहकर पूरा काम चल रहा है और प्रदेश की जनता जो भारतीय जनता पार्टी के कुशासन से, शिवराज के भ्रष्ट शासन से परेशान हो चुकी, निश्चित रूप से कांग्रेस की के सुशासन को लाने के लिए तय है।
ठीक। लेकिन अजीत जी, जब राहुल गांधी जी रोड शो के दौरान पहुँचे थे भोपाल, उन्होंने फिर जब संबोधित कर रहे थे कार्यकर्ता कार्यकर्ताओं को, तो ये कहा था कि पैराशूट से जो नेता आएँगे उन्हें लगभग पाँच से छह साल तक जमीनी स्तर पर काम करना होगा, वो टिकट तो बिल्कुल भूल ही जाएँ। कुछ ही दिनों बाद कमलनाथ जी कहते हैं हमें तो जिताऊ चेहरे चाहिए, फिर वो पैराशूट से ही उतरकर क्यों ना कांग्रेस में शामिल हुए हों। तो क्या समझा जाए, क्या पार्टी के भीतर एक तरफ तो आप कहते हैं कि कार्यकर्ता जो है हमारी ताकत है और हम कार्यकर्ताओं के दम पर चुनाव जीतेंगे, दूसरी तरफ कुछ दिनों बाद कमलनाथ जी कहते हैं कि हमें तो जिताऊ चेहरे चाहिए,
निश्चित रूप से जब चुनाव लड़ने कोई भी राजनीतिक दल जाता है, उसमें जीतने वाला प्रत्याशी सबसे टॉप प्रायोरिटी पे रहता है। जहाँ तक राहुल जी के जहाँ तक राहुल जी के बयान की बात है, तो राहुल जी के पैरासूट से अभिप्राय ये था कि जो कोई व्यक्ति जिसने जमीनी स्तर पर कोई काम ना किया हो, दिल्ली और भोपाल में रह के वो सीधे एकदम से टिकट लेके पार्टी का क्षेत्र में आके चुनाव लड़ने का प्रयास करे, उनका पैरासूट से अभिप्राय ये था, वो जमीनी स्तर पर ना जुड़ा हुआ।
और जो जमीनी स्तर से जुड़ा कार्यकर्ता। हम्म।
अब जहाँ तक कमलनाथ जी के बयान की बात कर रहे हैं अंकुश जी आप, कि कमलनाथ जी ने कहा कि कोई भी व्यक्ति जो जमीनी स्तर पे है वो किसी भी दूसरी पार्टी से चाहे हमारी पार्टी में आ सकता है, परंतु हम उसका आकलन करेंगे कि वो व्यक्ति जो दूसरी पार्टी से आया है वो जमीनी है कि नहीं है।
हम्म। हम्म।
जहां पे हमारा कोई कार्यकर्ता जीतने की स्थिति में नहीं है तो वहां दूसरी पार्टी से आए हुए व्यक्ति पर निश्चित रूप से कांग्रेस पार्टी विचार करेगी अगर वो जीतने की स्थिति में है और हमारा बरसों से कार्यरत कार्यकर्ता वहां जीतने की स्थिति में नहीं है तो दूसरी पार्टी से आए हुए कार्यकर्ता को प्रायोरिटी दी जाएगी।
तो मतलब पद्मा शुक्ला जी का टिकट पक्का है इस बार?
परंतु परंतु जो हमारा बरसों से कार्यकर्ता काम कर रहा है, जो सरकार आने के बाद उसको अन्य जगह पे एडजस्ट किया जाएगा।
नहीं, पद्मा शुक्ला जी का फिर टिकट इस बार टिकट पक्का है फिर।
उनका आकलन चल रहा है। आकलन देखिए, टिकट किसका कि, किस, देखिए एक बात बताऊं अंकुश जी, सारे सर्वे हुए हैं, विचार मंथन चल रहा है, टिकट की एक प्रक्रिया है कांग्रेस में कि पूरे टिकट प्रदेश चुनाव समिति से लेके स्क्रीनिंग चुनाव समिति और फिर उसके बाद केंद्रीय चुनाव समिति की मोहर लग के टिकट टिकट बढ़ते हैं, फाइनल होते हैं।
नहीं, आकलन क्या, वो इतने सालों तक बीजेपी में रहकर काम कर चुकी हैं। हम्म हम्म।
अब ये ऑन प्रक्रिया है, किसको टिकट मिलता है किसको नहीं मिलता, ये प्रक्रिया के अंतर्गत।
विकास जी, इस बार यानी अजीत जी को अगर माने तो वो तो यही कह रहे हैं कि बीजेपी में ही घमासान चल रही है टिकटों को लेकर, हर सीट पर तीन तीन दावेदार हैं, अपना शक्ति प्रदर्शन दिखा रहे हैं पार्टी कार्यालय में पहुंचकर। अगर इन्हें टिकट नहीं मिलता है, नाराज हो जाएँगे तो भीतरघात करेंगे फिर तो।
देखिए, एक राजनीतिक संगठन का इतना समृद्ध होना कि उसके पास हर विधानसभा में तीन तीन नहीं साहब और ज़्यादा इस तरह के समृद्ध, इस तरह के उन्नत, इस तरह के प्रतिभाशाली कार्यकर्ता हों कि वो विधानसभा में अपने क्षेत्र का प्रतिनिधित्व कर सकते हैं, तो ये खराब बात है, अच्छी बात है तो अच्छी बात है, लेकिन घमासान की बात नहीं है।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता टिकट बंटने के बाद में, टिकट होने के बाद में जिसको टिकट दिया जाता है उस प्रत्याशी के काम पे लगता है। ये हमारी संगठनात्मक भावना है और भाव रहता है, यही हमारी कार्य पद्धति रहती है हमेशा से, आपने देखा होगा।
हम्म। जी जी। हम्म।
इस मामले में कोई कांग्रेस हम पे राजनीतिक आरोप लगाती रहे, हमारे संगठन को मलिन करने का प्रयास करती रहे, उससे कुछ होना जाना नहीं है।
हम्म। पवन जी, आखिरी आखिरी सवाल आपसे ही रहेगा मेरा। जिस तरह से अभी मैंने प्रश्न अजीत जी से भी यही किया था कि गुजरात में जब चुनाव हुए थे उससे पहले जो एक बयान दिया था मणिशंकर अय्यर जी ने, माना यह जा रहा था कि उन्होंने ही कहीं ना कहीं सत्ता पर वापसी का जो सपना था कांग्रेस का वो एक तरह से चकनाचूर किया था।
ऐसे में मध्य प्रदेश भी काफ़ी अहम है, पंद्रह सालों से सत्ता से दूर है कांग्रेस यहाँ पर। तो क्या इस तरह के बयानों से बचना चाहिए? चूँकि ठीक है, जीतू पटवारी जी ने सफाई दे दी है, लेकिन सोशल मीडिया आज के दौर में सबसे सशक्त सशक्त माध्यम बना हुआ है। सभी के पास एंड्रॉयड मोबाइल हैं, तुरंत अगर विधायक पहुँचते हैं क्षेत्र में तो वो मोबाइल का कैमरा ऑन करके रखते हैं, पल पल की नज़र रखते हैं और इस तरह से जो बयान अगर कोई देते हैं तो तुरंत वायरल करते हैं। तो इसका खामियाजा कहीं ना कहीं पार्टी को भुगतना पड़ता है।
देखिए अंकुश जी, निश्चित रूप से जो आपने कहा है मणिशंकर अय्यर वाला जो प्रकरण है, उन्होंने जो बयान दिया था गुजरात चुनाव को लेके, मुझे लगता है कि मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान, ये जो तीन राज्य हैं, बड़े राज्य हैं कहना चाहिए, जिस पे भारतीय जनता पार्टी की बड़ी चौकस निगाहें हैं।
जी जी जी।
मुझे लगता है कि ऐसी ही चौकस निगाहें उन बयानबाजों पर भी हैं जो उनको इन चुनाव के एंड टाइम पे जो कुछ भी बोलेंगे और वो उनको चुनाव में जो लाभ दे जाएँगे पीछे से, या कहना चाहिए प्रभावित कर सकते हैं मतदान को या मतदाताओं को।
जी
मुझे लगता है कि मणिशंकर अय्यर और भी नेताओं के नाम है, बड़ी लिस्ट है, चुनाव के समय ऐसे बयान होते रहे हैं।
जी जी बिल्कुल हम्म ठीक
मुझे लगता है कि इस तरह के बयान अभी और देखने को मिलेंगे और ऐसे वीडियो भी जो जीतू पटवारी का आया है, मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी और अन्य दलों के भी आएँगे, क्योंकि जो लगातार जनप्रतिनिधि हैं वो पाँच साल जो है बाद जब जनता के बीच पहुँचते हैं वोट मांगने के लिए, अपने आप को जीतने, जीतने की, जिताने की अपील करने के लिए, तो एक, एक क्या मतलब हमें लगता है कि बहुत सारे कार्यकर्ता अपना मोबाइल जो है चालू रखते हैं कि कुछ ऐसा घटनाक्रम होगा तो हम कैद कर लेंगे।
जी हम्म
जैसा कि अभी आपने पंजाब में जो रेल दुर्घटना हुई उसमें बहुत सारे वीडियो वायरल हुए, ऐसी दुर्घटनाओं के वीडियो कभी लाइव हुए नहीं।
जी बिल्कुल हम्म हम्म
तो इस तरह की जो है घटनाएं अब निरंतर बढ़ेंगी और चुनाव के समय तो बिल्कुल कार्यकर्ता कांग्रेस का हो या बीजेपी का हो, वो सब चौकस रहेंगे और इस तरह के वीडियो और बयान निश्चित रूप से इन, इन चीज़ों में बढ़ोतरी होगी और मतदान को जो है जैसे भी जो कुछ प्रभावित करना होगा वो तो करेंगे ही।
हम्म हम्म
और मणिशंकर अय्यर और अभी एक और किसी नेता का आपने मध्य प्रदेश के नाम लिया था, ये तो लोग जो है चर्चित हैं बयान देने के लिए, जो बड़ा बड़े रूप से प्रभावित करते हैं एक सभ्य समाज के लिए, और उनका जो ध्यान है वो डाइवर्ट होता है।
हम्म हम्म
निश्चित रूप से मणिशंकर अय्यर, हम तो कहेंगे दिग्विजय सिंह ने भी कुछ ऐसे बयान दिए थे हिंदू आतंकवाद को लेके या दूसरे भी, जो नहीं देना चाहिए कि राजनीतिक दल होने के नाते उन्हें तटस्थ रहना चाहिए। तो इन सब चीज़ों को लेके बड़ा गंभीर होना चाहिए नेताओं के लिए। और मुझे लगता है कि अगर एक के एक व्यक्ति के बोलने से कोई बड़ी अगर चुनावी प्रक्रिया प्रभावित होती है तो उस व्यक्ति को अपनी जिम्मेदारी को समझना चाहिए।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का चर्चा में शामिल होने के लिए। कहीं ना कहीं जो बयान वायरल हुआ था उसको लेकर जीतू पटवारी जी सफाई दे चुके हैं, यानी यही वो कहते नजर आ रहे हैं कि मैंने कांग्रेस के लिए ये बातें नहीं कही थी, मैं तो बीजेपी के लिए ये बातें कह रहा था। लेकिन चुनावी साल है और ऐसे में जीतू पटवारी की बात करें तो उन्हें एक अहम ज़िम्मेदारी सौंपी गई है। प्रदेश कांग्रेस की अगर हम बात करें तो तो कहीं ना कहीं इस तरह के बयानों से बचने की नसीहत भी पार्टी ने पहले ही दी है अपने सभी नेताओं को। कहीं ना कहीं चुनावी साल है और कांग्रेस का सपना है पंद्रह सालों का सत्ता सूखा खत्म करना प्रदेश में। बहरहाल देखने वाली बात होगी कि आने वाले दिनों में जैसे जैसे चुनाव की तारीख नज़दीक आएगी, प्रचार का दौर जब शुरू होगा तो क्या कुछ ये जो प्रत्याशी हैं जनता के बीच जाकर किस तरह से उन्हें अपनी ओर आकर्षित करेंगे, उनमें अपने काम जो पिछले पाँच सालों में किए हैं वो दिखाएँगे, ये देखने वाली बात होगी। चलो फ़िलहाल हमारी खास पेशकश चुनाव चक्र में इतना ही। डीएनएन पर खबरें लगातार जारी हैं। नमस्कार।